चिनवाडा के चोरई से बड़ी खबर ग्राम बेलखड़ा में कल सुबह से फसे युवक को एंडी आरेफ की टीम ने आखिरकार हैलिकाप्टर के मदद से सुरक्षित निकाल लिया वहीं युवक को जिला स्पताल भरती कराया गया जहां उसका अपचार जारी है आपको बता दे की चिनवाडा के चोरई में बना माचा को रटेम में अत्यादिक बारिश के चलते बांद के गेट खोलने से अचानक नदी नालो में बाल का पानी आने से युवक नदी में फस गया था जिससे प्रशाशन और हेलिकाप्टर के मदद से आखिरकार बचाया गया सुटियन वारत से ब्यूरो रूपोर्ट चिनवाडा और वहां पे माचा गोरा के बीच में एक टापू में ये सुखेंद कहार वहां फसे हुए थे कलेक्टर महोदे ने लगातार प्रयास करके आर्मी का हेलिकाप्टर बुलवाया वहां से बात की और लगातार हम लोग कॉडिनेट करते रहे कल रात में भी निकालने का प्रयास हुआ था परंद खराब मोसम के कारण हेलिकाप्टर रेस्क्यू नहीं कर पाया आज सुबह सुबह रेस्क्यू किया गया यहां पे हवाई पट्टी पे हम लोगों ने डिसन एस्पी साब और हमने इनको रिशीव किया है हम इनको जिला स्पताल ले जा रहा है इनका सास्थ परिक्षन कराने के बाद अब उसके पस्चाथ इनको घर भेजा जाएगा और यह सुरक्षी थैं हमने चेक कर लिया इनसे बाचीत हो रही है लगत सुरक्षी थैं इनको कहीं कोई दिक्कत नहीं है और चल रहा है अगर कहीं कोई ऐसे लोग फसे हैं तो हमारी NDRF की टीम, Home Guard की टीम, Revenue की टीम, पुलिस की टीम लगी हुई है जिला प्रशाशन, पुलिस का अमला, नगर निगम का अमला, हमारे ग्रामीन शेत्रों का अमला लगातार लोगों को निकालने का प्रयास कर रहा है, कोई भी कोई अपरी इस से निर्मित नहों हम लोग पूरा प्रयास में